नमस्कार सभी को, मैं Mattu Kewat. मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से कक्षा चौथी विषय भाषा के अंतर्गत पाठ क्रमांक दस है, देखिए समानता। तो इन चित्रों के माध्यम से देखिए, इन चित्रों में आपको समानता दिखाई दे रही है, किस तरह से भारत देश में विविधता में एकता का दर्शन इस चित्र के माध्यम से हो रहा है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस पाठ में दिए गए स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तरों की जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो देखिए, इस पाठ में इस तरह से प्रश्न है और इन प्रश्नों के उत्तर की जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ। पाठ का नाम है समानता। तो आइए देखते हैं हम समानता। देखिए, सबसे पहले शब्दार्थ है। देखिए शब्दार्थ में देखिए, लहलहाना, लहलहाना अर्थात लहराना होता है। बुजुर्ग, बुजुर्ग अर्थात वृद्ध। शांत, शांत का समानार्थ शब्दार्थ होगा चुप। गंभीर, गंभीर अर्थात विचारों में डूबे हुए। विषयांतर, विषयांतर का अर्थ है चर्चा का विषय बदलना। समान, एक जैसी। कृति, कृति का अर्थ है कार्य। अगला शब्द है रंगोली। रंगोली अर्थात रंग बिरंगी डिजाइन बनाना होता है। उपहार, उपहार अर्थात भेंट। पकवान, पकवान अर्थात घी में पकाया हुआ खाद्य पदार्थ या मिठाई, मिठाई को भी पकवान बोलते हैं। होनहार, अच्छे लक्षणों वाला। विविधता का अर्थ है विभिन्नता। आशीष, आशीर्वाद या दुआ होता है। तो इस तरह से ये शब्दार्थ हैं। अब देखिए इसमें प्रश्न जो है, प्रश्नों का उत्तर देखिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें पहला प्रश्न है, देखिए इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, प्रश्न पहला देखते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो इसमें पहला प्रश्न का है, देखे, लड़के लड़कियां बाग में किस लिए इकट्ठे हुए थे? लड़के लड़कियां बाग में किस लिए इकट्ठे हुए थे? तो इसका उत्तर है, लड़के लड़कियां बाग में खेलने के लिए इकट्ठे हुए थे। प्रश्न दूसरा खा है, देखिए, मंजुला ने बाग के बारे में क्या कहा?
मंजुला ने बाग के बारे में क्या कहा प्रश्न है, तो इसका उत्तर है, मंजुला ने कहा यह बाग बहुत सुंदर है। ग तीसरा प्रश्न है, भारत में कौन से लोग मिलजुल कर रहते हैं? प्रश्न तीसरा ग है, भारत में कौन से लोग मिलजुल कर रहते हैं? इसका उत्तर है, भारत में अनेक धर्म, जात, भाषा और प्रदेश के लोग मिलजुल कर रहते हैं। भारत में अनेक धर्म, जाति, भाषा और प्रदेश के लोग मिलजुल कर रहते हैं। प्रश्न प्रश्न चौथा है घ, अलग अलग फूलों में कौन सी एक चीज समान है? उत्तर है, अलग अलग फूलों में सुगंध एक समान है। प्रश्न पांचवा है, देखिए, परमानंद जी होनहार बच्चों के किस भाव को देखकर बहुत प्रसन्न हुए? उत्तर है, देखिए, परमानंद जी होनहार बच्चों का विविधता में एकता का भाव देखकर बहुत प्रसन्न हुए। और अंतिम प्रश्न है, देखिए, सभी त्योहारों में समान रूप से की जाने वाली कृतियाँ कौन सी हैं? तो इसका उत्तर है, देखिए, सभी त्योहारों में समान रूप से की जाने वाली कृतियाँ निम्नलिखित हैं। साफ सफाई है, घरों की सजावट, खरीदारी, रोशनी करना, रंगोली बनाना, पकवान बनाना और बांटना, उपहार लेना देना, बड़ों का आशीर्वाद लेना और लोगों से प्रेम से गले मिलना। और एक प्रश्न इसके अंतर्गत है, देखिए प्रश्न पहला है किताब के अंतर्गत, महाद्वीपों के बारे में सुनो, अर्थात महाद्वीपों के बारे में आपको जानकारी प्राप्त करना है। तो देखिए इसका उत्तर, पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं और उनके नाम देखिए, इन सात महाद्वीपों के नाम एशिया महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, चौथा है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, पांचवा है उत्तरी उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप, और सातवां है देखिए एंटार्क्टिका महाद्वीप। तो इस तरह से ये सात महाद्वीपों के नाम है।
एशिया महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, उत्तर अमेरिका महाद्वीप, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप और एंटार्क्टिका महाद्वीप। इस तरह से ये सात महाद्वीप हैं और इनकी जानकारी आपको प्राप्त करना है। और अंतिम प्रश्न एक है इस पुस्तक के अंतर्गत, देखिए प्रश्न छठवां है, देखिए तुम घर के किन कामों में हाथ बटा सकते हो बताओ। तो ये आपको बताना है कि आप घर के किन कामों में हाथ बटा सकते हो, जैसे साफ सफाई करना, कपड़े धोना, वस्तुएं उचित जगह पर रखना, खाना पकाना, बर्तन धोना। तो ये जितने भी मुद्दे हैं ये सारे घर के काम हैं और इन सारे घर के कामों में आप क्या कर सकते हो, हाथ बटा सकते हो। साफ सफाई करने में भी हाथ बटा सकते हो, कपड़े धोना में भी, वस्तुएं उचित जगह पर रखने में, खाना पकाने में और बर्तन धोने में, इन सारे क्रियाओं में आप क्या कर सकते हो, घर के कामों में आप हाथ बटा सकते हो। और आगे देखते हैं, इसमें चित्र है। अब इन चित्रों का नाम पूछा है और इनकी ध्वनियाँ पूछा है, तो हम इन चित्रों का नाम देखते हैं। ये जो पहला चित्र है देखिए, ये डफली का चित्र है, इसको डफली कहते हैं। ये जो चित्र है ये डमरू का चित्र है और इसे गिटार कहते हैं। ये जो चित्र है ये ढोलक का चित्र है, इसे ढोलकी भी कहते हैं और इसको ढोलक कहते हैं हिंदी में। ये जो है सारंगी है, सारंगी। और ये अंतिम चित्र है, इसे वीणा कहते हैं। डफली का चित्र है ये, ये डमरू है, गिटार है, ढोलक है, सारंगी है और वीणा का चित्र है। तो इस तरह से ये वाद्य हैं और इन वाद्यों का नाम आपने, तो आप इस वीडियो के माध्यम से समानता इस पाठ के स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर का वाचन करिए, लेखन करिए, श्रवण करिए तथा मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद सभी को।